शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम लोग ये समझेंगे कि बिहार के नियोजित शिक्षकों को कुल कितने तरह का अवकाश मिलता है, क्योंकि ये बहुत ही आवश्यक है। अभी बहुत सारे ऐसे शिक्षक हैं जिन्हें ये पता नहीं है कि कितने तरह का अवकाश मिलता है, और ये भी जानेंगे कि कितने अवकाशों पर पूर्ण वेतन मिलता है और कितने तरह के अवकाश पर वेतन की कटौती होती है, अर्थात उसका लाभ नहीं मिलता है। तो चलिए इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो बिहार के नियोजित शिक्षकों को कुल 10 तरह का अवकाश मिलता है, जिसमें 6 प्रकार के अवकाश पर पूर्ण वेतन मिलता है, जबकि बाकी अवकाश पर वेतन लाभ नहीं मिलता है। आइए एक एक करके सभी अवकाश को समझते हैं। तो पहला है आकस्मिक अवकाश। एक कैलेंडर वर्ष में 16 दिनों का आकस्मिक अवकाश देय होता है। यह अवकाश एक साथ 10 दिनों से अधिक के लिए नहीं दिया जा सकता। दूसरे प्रकार का अवकाश है विशेष अवकाश। महिला शिक्षिकाओं को प्रत्येक माह में 2 दिनों का विशेष अवकाश अनुमान्य होता है। तीसरा अवकाश है मातृत्व अवकाश। महिला शिक्षिका 180 दिनों के मातृत्व अवकाश की हकदार होती है। मातृत्व अवकाश का लाभ मात्र 2 संतानों के लिए ही होता है और उसी के लिए लाभ प्राप्त हो सकता है। अगला अवकाश है पितृत्व अवकाश। पुरुष शिक्षक 15 दिनों के पितृत्व अवकाश के हकदार होंगे। पितृत्व अवकाश का लाभ मात्र 2 संतानों के लिए ही मान्य होता है। अगला अवकाश है चिकित्सा अवकाश। एक कैलेंडर वर्ष में 20 दिनों का चिकित्सा अवकाश चिकित्सा प्रमाण पत्र के आधार पर अनुमान्य होता है। पूरी सेवा अवधि में कुल 120 दिनों तक ही चिकित्सा अवकाश संचित होता है। किसी भी एक कैलेंडर वर्ष में यह अवकाश 90 दिनों के लिए ही एक साथ लिया जा सकेगा। इसे आकस्मिक अवकाश के साथ पूर्ण या पश्चात जोड़ा जा सकता है। इसके बाद है अर्जित अवकाश। शिक्षकों को प्रथम 2 वर्ष की सेवा के उपरांत प्रत्येक वर्ष में 11 दिनों की छुट्टी अर्जित करते हुए अधिकतम 120 दिनों तक संचित होता है। 120 दिनों से अधिक अर्जित अवकाश स्वतः समाप्त हो जाता है। अगला अवकाश है अध्ययन अवकाश। शिक्षक को उनकी सेवा अवधि में अधिकतम 3 वर्ष के लिए अवैतनिक अध्ययन अवकाश अनुमान्य होता है। इस अवकाश की अवधि को सेवा में छूट नहीं माना जाता। यह अवकाश योगदान के 3 वर्ष की न्यूनतम कालावधि पूर्ण करने के उपरांत ही देय होता है।
अगला अवकाश है असाधारण अवकाश। उपयुक्त अवकाशों के अतिरिक्त किसी कारणवश एक कैलेंडर वर्ष में 30 दिनों की अवधि के लिए अवैतनिक, जिसे असाधारण अवकाश अनुमान्य होगा, इसके कारण सेवा में टूट नहीं मानी जाएगी। तत्पश्चात अनुपस्थित की अवधि को सेवा में टूट माना जाएगा तथा वेतन देय नहीं होगा। अधिकतम पाँच वर्षों तक अनुपस्थित रहने की स्थिति में सेवा समाप्त हो जाएगी। अब इसके लिए कुछ विशिष्ट नियम है कि अवकाश की स्वीकृति, अर्थात अवकाश की स्वीकृति कैसे मानी जाएगी। तो आकस्मिक अवकाश एवं विशेष अवकाश को छोड़कर शेष सभी प्रकार के अवकाशों की स्वीकृति संबंधित प्रधान अध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक की अनुशंसा पर संबंधित नियोजन इकाई के सदस्य सचिव के द्वारा अध्यक्ष की सहमति से की जाएगी। तो इस तरह से इस वीडियो में नियोजित शिक्षकों को मिलने वाले सभी अवकाशों के बारे में समझा गया। आशा है यह वीडियो हेल्पफुल जरूर लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मेरे चैनल पे शिक्षक, शिक्षा तथा शिक्षण से संबंधित न्यूज अपडेट वीडियो के रूप में दिए जाते रहते हैं। धन्यवाद।